हेलो एवरीवन तो चलिए बनाएँगे puri se khane wali aaloo ki sabji. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो देखिए मैंने आलू लिए हैं और इसको अच्छे तरीके से धो लिया है मैंने और फिर इस तरह से इनको काट लिया है। इसको बहुत ही अच्छे तरीके से धोना है काफ़ी और फिर इसको इस तरह से काट लेंगे, जो भी मिट्टी लगी रहती है वो निकल जाए जिससे। और ये देखिए इसमें पानी डाल के रख देंगे इसको उबलने के लिए, जिससे आलू पक जाए। तो इसी तरीके से पकाना है। तो चलिए बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो ये देखिए दही लिया है मैंने, इसको अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। इसको इस तरह से फेंट लेंगे और थोड़ा सा इसमें अभी पानी डालेंगे और इसको इस तरह से फेंट लेना है। तो देखिए ये मैंने चार हरी मिर्च ली है और ये अदरक लिया है। इसको कूट लेना है। तो इसको कूट लेंगे। आप अलग-अलग करके कूट सकते हैं, एक ही साथ डाल के कूट लीजिए जैसा आपको ठीक लगे। मिर्च अदरक दोनों को ही कूट लेना है। तो चलिए मैं कूट लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने कुछ इस तरह से कूट लिया है इसको। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, तो देखिए दो टमाटर लिए हैं, इसको भी काट लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने काट लिया है। ये कुछ खड़ी म-, खड़े मसाले लिए हैं, काली मिर्च और दालचीनी, बड़ी इलायची और लौंग और जावित्री। तो ये सब खड़े मसाले लिए हैं। इसको मैंने इसको कूट ले कूट लें या फिर इसको मिक्सी में पीस लें, जो भी आपको ठीक लगे। और ये देखिए आलू इस तरह से उबल रहे हैं, इसको उबलने देंगे। इसको बीच में चला देंगे और इसको उबलने देंगे। तो देखिए अभी ये दही है, इसमें अभी डालेंगे हल्दी और इसको अच्छे से चला देना है, मिला देंगे अच्छे तरीके से, इस तरह से मिला देंगे। देखिए इस तरह से इसको अच्छे से मिला देना है। तो देखिए ये आ, मिल गया है। अभी ये देखिए आलू भी आ, पक गए हैं। तो अभी इसमें डाल देंगे ये दही और इसको अच्छे से ना आ, चलाते रहना है, कंटिन्यू चलाएंगे।
इसको कंटिन्यू ऐसी, इसी तरीके से चलाना है। तो देखिए उबाल आ गई है। ये सब्ज़ी को ना जितना अच्छे से पकाएँगे ना सब्ज़ी उतनी ही ज़्यादा अच्छी बनती है। तो आप देख सकते हैं, अभी कुछ इस तरह से इतनी सब्ज़ी है, इसमें अभी नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। तो अभी आप देख सकते हैं, इतनी सब्ज़ी है अभी दिख रही है, अभी देखना इसको इतना पकाना है, सब्ज़ी इसकी आधी बचेगी, क्योंकि जितनी अच्छी पकाएँगे सब्ज़ी ये बहुत उतनी ही ज़्यादा अच्छी बनती है। तो अभी इसमें डाल देंगे टमाटर और इसको मिला देंगे। इसको काफ़ी अच्छे से पकाना है, ये बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसमें अभी जो मिर्च और अदरक को कूट के रखा था, वो अभी डाल देंगे इसमें और इसको मिला देंगे। अभी इसमें एक भी मसाले नहीं डले हैं, वो भी आगे डालेंगे। तो इसको अच्छे से पकने देना है। इसमें मसाले डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत अच्छा आएगा सब्ज़ी में। इसको अच्छे से ना पकने देना है। जो आलू हैं उनको फोड़ देंगे अच्छे से और इसको अच्छे से पकने देना है। बीच बीच में चलाते जाएँगे और इसको अच्छे से पकने देंगे। तो देखिए ये गुनगुना पानी लिया है गरम, इसमें डालेंगे हींग और इसको अच्छे से मिला, चला देंगे, घोल देंगे। इससे ना हींग का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आता है सब्ज़ी में तो इसको हींग को इस तरह से इसमें डालेंगे। ये देखिए हींग को डाल देंगे और इसको चला देना है। इसको डालते ही ना हींग की खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है इस तरह से डालते हींग तो। और इसको अच्छे से पकने देना है। अभी इसमें डाल देंगे जो मसाले खड़े हैं, उनको पीस के रखा था वो डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे। तो देखिए सब्ज़ी का कलर भी चेंज हो गया है।
इस सब्ज़ी को सबसे अच्छे से पकाना रहता है। इससे जो बहुत ही अच्छी फ्लेवर आता है। तो ये देखिए सब्ज़ी बन के तैयार हो गई, इसको थोड़ी देर और पकाएँगे, तब तक तड़का बना लेते हैं। तो देखिए सरसों का तेल लिया है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग डाल देंगे और ये तेज़ पत्ता डाल देंगे। तो देखिए सब्ज़ी बन गई है और अभी इसमें ये तड़का डाल देंगे। तो ये देखिए सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है पूरी के साथ खाने के लिए। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप लोग इस रेसिपी को इस नए तरीके से बनाई है, इसको आप लोग ज़रूर ट्राई करना घर पर। और कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो इसमें हरी धनिया डाल देंगे खूब सारी, इसको चला देंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी दिख रही है सब्ज़ी, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है और तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।